नमस्कार साथियों, Be Keeping India YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है साथियों जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो साथियों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप हमारे जो एजुकेशन के वीडियो हैं जिसमें हम मदु मख्यी पालन के बारे में विस्तार से आपको बताते हैं कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए तो उन वीडियों को आप आसानी से देख सकें क्या चीतों की प्रोबलम या क्षोटी चीटी आं ḥो olm mechan कि आपका जो काम है हो चाहिए तो मेठा चीटियों चेटों कीडियों पसंद होता है तो उसको खाने जिए लिए बहे कर चीडियों की नुशाइ या उपने खाने चीडियों जो चीटे हैं या चीटीया है या इस तरहे कीडे मे कोडे जो मीठे кров को पसंद करते हैं वह आपके डिब दे कर पहुंच जाएं तो मदू मक्यों को नुकसान पहुचाते हैं जब आपके आज पास जो जहांपे आपने अपेरी रख़्ीयों है आपनी जो magg हीओं की जो farm रखा हुआ है वहाँ पे अगर चीटियां या मकोडे आपके पास आ जाते हैं, आपके डिब्बे के पास आ जाते हैं, तो आपने उनका किस तरीके से रख रखाव करना है, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। साथियों जिस प्रकार से आप सब ये बोक्स देख रहे हो, इसमें आपको मैं दिखाता हूँ किस प्रकार से इसके उपर जो चीटें हैं, उन्होंने हमला किया हुआ है, और चीटें जो इसके आसपास घूमते रहते हैं, जिसमें आप ये देखोगे, एंट्रेंस बोक्स के प उनको नुक्सान पहुचाते हैं, वो चीज आपको दिखा रहा हूँ, तो इसके चारो तरफ जो चीटें हैं, वो इसके पर चड़ते रहते हैं, और जैसे ही मदुमक्खी के पास आते हैं, वो इसको पकड़ लेते हैं, और इसका जो मदुमक्खियों को खाने की कोशिस करते क्योंकि इनके भोजन के रूप में इसका इस्तमाल होता है तो साथियो जैसे यह बोक्स है तो इस पे हमने किस प्रकार से केर करनी है कि जो आपके पास जो चीटे हैं वो आप तक आपके जो बोक्स हैं वहां तक ना पहुच पाएं उसके लिए आपने क्या-क्या चीजे कहानी रखनी होती है वह मैं आपको दिखाने जा रहा हूं तो साथियोः आभी हम देखेंगे कि इसमें देखेंगे किस प्रकार से चीटों से पुरा भरा हुआ है defined तो इसको सबसे पहले हम इसको दूर ले जा, करके इसको जार देंगे साइड में गेर देंगे और इसकी जो बोरी के उपपर ये जो सारी की सारी चीटे लगे हुए उसको भी सबसे पहले हम इसकी सफाई कर लेंगे और इनको दूर जाड लेंगे ताकि इनके जो चीटे हैं या जो भी चीटियां वगरा हैं वो सारी की सारी इसमें से हट जाएं तो इस प्रकार से आप इसको पहले जाड सकते हो ताकि जितने भी चीटियां हैं वो इसमें से निकल जाएं कि मोटे जो चीटे हैं उसके बाद इसके जो किनारे के जो जितनी भी है सफाई उसको कर सकते हैं इसके नीचे किसी भी प्रकार का घास फूस नहीं रहना चाहिए जाकि उसके उसके पर से भी चीटे नहां चड़ें इस चीज का हम ध्यार लखेंगे तो जैसे ये इसके साथ लगती हुई जो भी चीजे हैं घास फूस या कोई खर पतवार है उसको हम खतम कर देंगे यहां से इसके आस पास से तो साथी अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें किस प्रकार से जो चीटियां है जैसे डिब्बे के पास आप देखोगे बिल्कुल बहुत सारी चीटियों ने अपना घर बना रखा है अब इससे बचने का सीधा सा कोई उपाई नहीं है आप डिब्बो को हटा नहीं सकते और हटाने की कोशिस भी करोगे तो मदुमखियां अपनी पुरानी जगा पे जाती है लेकिन इनको आप सब किस प्रकार से इनसे बच सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले इनको हमने हटाना है ताकि कोई भी जो चीटा है वो इसके पर ना चड़ पाए जो भी की वज़े से यह जो चीटे हैं आपके जो मदुमखिय के को लोनी है वहां पर ना पहुंच पाएं इसके लिए आपने क्या इंतिजाम करना है वो मैं आपको बताता हूं कि साथियों सबसे पहले इसकी हम सफाई कर रहे हैं जो अच्छी तरह से देख लें जान पर ताल कर लें कि इसके उपर से सारे के सारे जो चीटे हैं वो हट चुके हैं पती से आप या किसी और चीज से आप इसको अच्छी तरह साफ कर सकते हैं इसके बाद साथियों हमारे पास एक बहुती जबरदस चीज है क्योंकि ये जो चीटे हैं वो वैसे किसी भी चीज से नहीं जाते हैं कोई भी दवाई वगारा लगाते हैं तो वो बिल्कुल भी भागते नहीं है और मदुमख्यों को नुक्सान पहुचाते हैं लेकिन आपको मैं बताने जा रहा हूँ आ जिसका नाम है लच्मन रेखा और यह जो लच्मन रेखा है वो पूरे इंडिया के अंदर मोश्ली इलाकों में पाई जाती है जायतर कोक्रोच वगारा बगाने के काम आती है लेकिन इसका उप्योग आप सब मदुमख्य पालम में कर सकते हो कीडे मकोडों चीटियों से या मकोडों से उनको दूर रखने के लिए मदुमख्यों को तो इसका उप्योग कैसे करना है साथ ही हो वो मैं आपको बताता हूँ और इसको सबसे पहले आपने इसका जहां पर लगाना है इसको इसका किनारा नीचे का बोटम जो है बिलकुल साफ कर लेंगे हैं ताकि हम इसके अपर जो लचमन रेखा है उसको लगा सके इस परकार से अभी इसके बोटम पर नीचे बहुत सारे मकोडे लगे हुए हैं इसलिए परा रहे लेकिन इसको हमने अच्छी तरीके से इसका जो बोटम है वो साफ कर लेना है ताकि हम इसके पर जो लचमन लेखा लगाएंगे वो सही से लग सके और यह अपना काम कर सके तो जितने भी जो सफाई है इसकी वो हमने कर लेनी है जायतर साथियों जो मकोडे हैं वो सर्दियों के बाद यानि बारिस का जो सीजन होता है उसके बाद सबसे ज़्यादा ये उबर करके आते हैं थे हैं तो उनसे हमने बचना है अपनी मदो मक्यों को बचाना है बारिस के बाद क्योंकि सबसे ज़्यादा मकोडों का जो प्रकॉप है वो बारिस के बाद ही होता है साथियों ये एक चौक की तरीके से ह kangusक लेका बोलता है आं आम तोर पे पूरे इंडिया के अंदर ये अविलेबल रहता है और किसी को ना मिलेते ओनलाइन भी मंगा सकते हैं तो साथ ये इसका उप्योग कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूं कि इसका उप्योग आप सब किस प्रकार से कर सकते हैं साथ यो जैसे लश्मन पारें पास। इसको हम ने भी बेस केक पर निहीं लगाना, बलके इस तीरों तरफ से के लश्मन पारें, फूरन के लुष मों ओबारेंगे। एक लाइन खीच निहीं होती है, इसकी क्योंकि जॉब के तरीकर Welsh के बनाए होता है। और इसको हम चारों तरफ इसके लगा देंगे, बॉक्स के, इसके पर एक पॉलाथीन लगा होता है, इसको भी हमने उतार देना है, ताकि ये अच्छी प्रकार से लग सके इसके उपर, तो इसको हमने चारों तरफ इसके लगा देना है, लाइन की तरीके से, तो इसको हमने चारों तरफ इसके लगा दिया है, जहां से भी इसके एंटरन्स की संभावना होती है, उस जगा को हमने इसको कवर कर देना होता है, और जितने भी ये चीटे हैं, जो मकोडे हैं, छोटी चीटियां हैं, या कोई इस तरह का किड़ा मकोड़ा, जो आपके छत्ते के अंदर जाता है, और छत्ते को नुक्सान पहुंचाता है, उसको ये उपर नहीं चड़ने देगा, दो-तिन दिन के बाद साथियों अगर ये जो लच्मन रेखा है, ये अगर उतर जाती है, तो इसको फिर से दुबारा आप इसके उपर रेखा को लगा सकते हो, ताकि आपकी जो मदुमख्या हैं, वो चीटों से, कीडे मकोडों से बस सकें, तो साथियों ये बड़ी खोजबीन के साथ है, मैं इसको पता लगा पाया हूं, इससे पहले मैंने भी बहुत सारी चीज़ें अपलाई की थी, जो की वर्क नहीं करती, बहुत सारे लोग इसके जो पैर हैं, उसके निचे पानी लगा करके इसको रोकने कोशिश करते हैं, लेकिन साथियों कि मदुमख्यों को भी पानी चाहिए होता है, तो उसमें नतीज़ा है आता है, पानी रखने से, जो मदुमख्यों पानी लेने जाती हैं, और उसके अंदर डूप जाती है, तो पर लगाना भी है तो हम इसके यहां किनारे पर लगा सकते हैं जिसकी वज़े से इनका जो एंट्रेंस है तोटली आपको चार तरफ से रेखा द्वारा बंद हो जाए अब साथ ही देखोगे तो अभी इसके चार तरफ हमने रेखा लगा दिया तो अब यह जो चीटे हैं यह इस बोक्स के अंदर एंटर मिल करेंगे और जो उपर है जो पहले से चड़ चुके हैं इसके इसके पर उसको हमने पहले से जाड़ देना होता है ताकि जो चीटे हैं वो इस बोक्स के अंदर ना प्रवेश कर सके और साथ हो इसको बोक्स के कोई जो भी आपका भी बोक्स है उसको आपने अच्छी तरीके से जाच परताल कर लेनी है कि उसके अंदर कोई छेद तो नहीं है अगर उसमें कोई छेद है तो उसको बंद कर दें पहले तारज सकते हो और तो साथियो इसमें हमारे पास हमने जो बोरी इसके पर से उठाई थी उसमें से भी अच्छी तरीके से आपने इसको जाड़ देना है ताकि जो पहले से इसमें चीटे चड़े हुए है वो इसमें से दूर हो सके उसमें से भाग सके ताकि आपकी जो मदुमक्खिया हैं आराम से काम कर सके आपके बी कलोनी जो है वो सेफ रह सके और उनको किसी प्रकार का नुक्सान ना हो साथियों इस प्रकार से मैंने इसमें से पूरा ज़ार दिया चीटों को या चीटियों को और इसके पर का जो कवर है जिसके अंदर बहुत सारी जो चीटे पहले से मुझूद थे उसको भी मैंने अच्छे तरीके से जार दिया ताकि इसमें से जितने भी चीटे हैं वो निकल सकें दुबारा से जो मदुमखियां हैं उनको तंग ना करें तो साथियों ये मैंने इसे पर कवर लगा दिया चीटों को निकाल करके तो इस परकार से साथियों आप सब अपनी मदुमखियों की अच्छे से देख भाल कर सकते हो और बारिश के बाद जो चीटे आते हैं उनसे आप सभी सीच को बचा सकते हो तो साथियों ये थी आज की वीडियो आगे की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ज़्याद ज़्याद सेर करें ताकि ज़्यादा ज़्यादा लोग इस चीज का लाब उठाशके साथी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद Thank you very much